नमस्कार M V health tips channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे फ़ायदे, ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट और आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक साबित होती है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। आज की वीडियो में हम आपको बरगद के पेड़ के फायदों के बारे में बात कर रहे हैं। तो दोस्तों, यह उपाय आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। बरगद के पेड़ आज हमारा एक टॉपिक है। बरगद के पेड़ में कितने लाभ होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। बरगद के पेड़ में लाभ हमारे आम जीवन में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। बरगद का पेड़ यूँ तो हिंदू धर्म में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है, इसलिए बरगद के पेड़ की पूजा भी की जाती है। दोस्तों, बरगद का पेड़ भारत राष्ट्रीय पेड़ है। इसे वट वृक्ष भी कहा जाता है। बरगद के पेड़ अपनी टहनियों के कारण ही जाना जाता है। बरगद की अपनी टहनियाँ से ही बहुत सारी जड़ें लटकती हैं, जिससे वह जल्द ही बड़ा और विशाल कायल शरीर ले लेता है। इसका तना सीधा और कठोर होता है। इसका फल थोड़ा सा छोटा और गोलाकार लाल होता है। बरगद के पेड़ के पत्तों को जड़ का उपयोग विभिन्न तरह की बीमारियों के लिए किया जाता है और यह बहुत सारी बीमारियों में काम आता है, जैसे कि डायबिटीज़, पिंपल, सर्दी जुकाम, स्किन का रोग, चोट लगने पर, फटी एड़ियां, दस्त में, कमर के दर्द में, स्तनों का ढीलापन होने में, यौन शक्ति बढ़ाने में आदि रोगों में बरगद का पेड़ बहुत ही ज़्यादा लाभदायक माना जाता है। तो आइए विस्तार से जानते हैं हम इस बरगद के पेड़ के और फलों के, पत्तियों के लाभ, बरगद के पेड़ों की गुणकारी रोगों के बारे में। बरगद का बहुत ज़्यादा उपयोग बहुत सारी बीमारियों के लिए किया जाता है। बरगद के पेड़ का आयुर्वेदिक उपचार के प्रयोग से किया जाता है। बरगद के पेड़ की पत्तियां, तना आदि को तोड़ने से इसमें दूध जैसा पदार्थ निकलता है, जिसे लैक्टिस कहा जाता है। बरगद के पेड़ का उपयोग यौन शक्ति बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बरगद के पके हुए फल को सूखी छाया में सुखा लीजिए और उसका चूर्ण बना ले। फिर उसे बराबर मात्रा में मिश्री के साथ खोल ले और उसे अच्छी तरीके से पीस ले। फिर इसका सेवन सुबह शाम खाली पेट आपको करना है और दिन में एक कप दूध के साथ करना है और आपको सो जाना है। कुछ दिन में आपकी यौन शक्ति खुद ब खुद बढ़ने लग जाएगी। बराबर मात्रा में इसका फायदा होता है आपको। दोस्तों, यदि आप इसे सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे तो आपको खुद ब खुद फ़ायदा नज़र आएगा। बरगद के सभी प्रकार के दस्त से बहुत ज़्यादा मदद मिलती है। हरा, पीला और हर तरह की दस्त में काम आता है। लूज मोशन या दस्त सभी प्रकार की उम्र के लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है।
खासकर दस्त की समस्या अगर बच्चों में हो तो यह बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है, तो और भी परेशानी हो जाती है। लेकिन आप बरगद के पेड़ के द्वारा इस बीमारी का इलाज कर सकते हैं। बच्चों की नाभि में बरगद का दूध लगाकर उसकी कुछ बूंदें लगाएं तो बच्चे को बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। बच्चों की नाभि से बरगद का दूध निकला हुआ है वो आप उसकी नाभि में लगाएं। बतासों में दूध की कुछ बूंदें डालकर दिन में दो से तीन बार खिलाने से शीघ्र लाभ मिलता है। कमर का दर्द एक गंभीर समस्या है। दोस्तों, यह रोग खासकर बुजुर्गों में देखा जा सकता है। वैसे कमर के दर्द की बीमारी किसी भी उम्र में हो सकती है। आप बरगद के पेड़ की मदद से आप अपने कमर का दर्द ठीक कर सकते हैं। बरगद का दूध अलसी का तेल मिलाकर मालिश करने से बहुत लाभ मिलता है। बरगद का दूध दिन में तीन से चार बार कमर पर मालिश करने से कुछ दिनों में आपको लाभ मिलता है। फटी एड़ियों में, जी हाँ, जैसे कि आपको पता ही होगा, महिलाओं की ये फटी एड़ियां लेकर बहुत चिंतित रहती है, तो यह फटी एड़ियों के लिए भी बहुत ज़्यादा उपाय करता है। फटी एड़ियां आपके व्यक्तित्व के लिए अच्छी नहीं होती है। फटी एड़ियों के कारण आप अपने पैर को छुपाना पड़ता है और आपको शर्मिंदगी का भी सामना करना पड़ता है। यदि आप बरगद का दूध का इस्तेमाल करें तो आप अपनी फटी एड़ियों को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, बस करना क्या होता है, आपको अपनी फटी एड़ियों को छुपाना नहीं होता, बस उन पे दूध लगाकर उसकी मालिश करनी होती है। दोस्तों, अब आप बरगद के पेड़ से दूध से हल्के हाथों से मसाज करें। यह आपको कब करना होता है, ये आपको अपनी फटी एड़ियों को साफ कर कर, यानी कि दोस्तों जब आप अच्छे से धो ले तो आपको उसका इस्तेमाल करना पड़ता है। पहले अच्छे से धो ले कि उस पर धूल ना लगी हो, फिर अपने पैरों को सुखा लीजिए। अब आपको दूध लगाकर थोड़े देर छोड़ दीजिए तो आपको बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा। बरगद के पेड़ की पत्तियां, टहनियां, जड़ों की चोट लगने पर बहुत ज्यादा लाभ होता है। अगर आपको कहीं चोट लग जाए तो दोस्तों आपके लिए बरगद के पेड़ का दूध बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, चोट लगने पर आम बात है, अगर आपके घर में किसी को भी चोट लग जाती है तो आप बरगद के पेड़ से बहुत ज़्यादा लाभ उठा सकते हैं। बरगद का दूध बहुत ज़्यादा रोगों को ठीक करने में मदद करता है। सूजन, चोट, मोच सभी प्रकार से आप बरगद का दूध का इस्तेमाल करते हैं तो वो आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है। दिन में तीन बार ही आपको इस दूध से मालिश करनी है। दोस्तों यदि आपका इसका दर्द गायब हो जाता है तो आपको बहुत ज़्यादा फायदा होता है। बरगद के पेड़ के फायदे सर्दी, जुकाम, खांसी आदि में भी बहुत ज्यादा फायदे होते हैं। बरगद एक अच्छा रोग प्रतिरोध विकल्प माना गया है। बरगद के पत्तों को सुखाकर एक महीन पीस लें और उसे लगभग आधा लीटर पानी में एक चम्मच पत्ते का चूर्ण मिलाकर उसे अच्छी तरीके से उबाल लें। जब उसका पानी एक चौथाई बच जाए तो उसे अच्छे से छान लें। उसमें मिश्री डालकर अब मिला लें। अब इसे पिए। आप शीघ्र ही पीने से आपको बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा। दोस्तों बरगद डायरिया से भी निजात दिलाता है और आपको बचाता है। बरगद के पत्तों से पेचिश, गैस, डायरिया जैसी बीमारी बहुत जल्द ठीक हो जाती है और आपके पेट की जलन से भी बहुत ज्यादा आराम मिलता है। इसके अलावा आप पत्ते और हरे धनिए के पत्तों को साथ गुड़ में मिलाकर पिए या आपको चबाकर खाएं तो आपको डायरिया से बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, बरगद के पेड़ के फायदे बहुत ज़्यादा होते हैं। जी हाँ दोस्तों, बरगद के फायदे बढ़ती उम्र के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं। एंटीऑक्सीडेंट से गुण बरगद के पेड़ की जड़ों में अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसके लिए आप ताज़ी जड़ों का रस निकालकर अपनी झुर्रियों और स्किन पर लगा सकते हैं, जिससे आपकी झुर्रियाँ गायब हो जाएंगी और आप बुढ़ापे में भी यंग दिखने लगेंगे और आपकी स्किन जवा दिखेगी। तो दोस्तों, देखा आपने कि बरगद के पेड़ के कितने फायदे हैं। आप भी बरगद के पेड़ का इस्तेमाल कर कर अपनी स्किन को और या इन सब लाभों का फायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए टिप्स एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, यदि आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें और ऐसी कुछ हमें वीडियोस बनाने की बहुत ज़्यादा प्रेरणा मिलती है। दोस्तों, यदि आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ एक बार हमारे पे भरोसा कर कर अपने इन फायदों का आप आनंद ले सकते हैं। और आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए कि हम आपके पास ऐसे ही टिप्स लेकर आते रहेंगे और आपका फ़ायदा भी कराते रहेंगे।